मैंने ये गलती करी है, नेक्स्ट टाइम मुझे ये गलती नहीं करनी है। हॉर्न वालों को शुरुआती दिनों में बिल्कुल इग्नोर कर सकते हो। पूरी जो Driving है ना वो इसी पांच पॉइंट में आ जाती है। जय श्री राम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है बहुत ही बड़े होंगे। मैं हूं आपका दोस्त अमित और आज के video में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपके लिए लेकर के आया हूं कि Driving का डर दूर कैसे करें। एज अ NewDriver आप पहले ही दिन से कुछ चीजें फॉलो नहीं करते हो, जिसके चलते आपको Driving सीखने में भी टाइम लगता है और अकेले गाड़ी चलाने में भी डर, डर लगता है। खाली रोड पे आप गाड़ी चला लेते हो, लेकिन बात आती है सिटी ट्रैफिक की तो वहां आप नहीं कर पाते हो। आज मैं आपको कुछ बेसिक चीजें बताने वाला हूं, पहले दिन से जिनको फॉलो करोगे तो आप जल्दी से जल्दी Driving भी सीखोगे, प्लस आपका डर भी बहुत जल्दी दूर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहला पॉइंट, बेसिक इंफॉर्मेशन। कार की बेसिक इंफॉर्मेशन आपको पता होना चाहिए। स्टीयरिंग हुआ, फुट मूवमेंट हुआ, गियर लीवर कहाँ है, हैंड ब्रेक कहाँ है, ORVM को देखना, ये सारी चीजें आपको आनी चाहिए। पहले ही दिन से आप इसकी प्रैक्टिस करोगे तो आपको समझ में आएगा कि हाँ ये सारी चीजें मैं जान चुका हूं, और उसके बाद आपका कहीं हद तक डर दूर होगा। दोस्तों दूसरा पॉइंट, अपनी कार को दोस्त बनाओ। जैसा कि आप अपने दोस्त को कितने बेहतर तरीके से जानते हो, जितना वो आपके साथ समय बिताता है आपको उसके बारे में लगभग सब कुछ पता होता है कि उसका व्यवहार कैसा है, उसकी पर्सनालिटी कैसी है। सेम चीज आपकी कार के साथ भी होना चाहिए। आपको अपनी कार को एज अ फ्रेंड समझना है, उसके सारे कंट्रोल्स आपको पता होना चाहिए। फुट कंट्रोल्स कहाँ है, स्टीयरिंग कैसे कटता है, गियर लीवर कैसे ऑपरेट होता है, हैंड ब्रेक का एक्चुअल काम क्या है, ORVM कैसे एडजस्ट होते हैं, ये सारी चीजें आपको पता होना चाहिए। तो काफी हद तक आपका डर यहाँ पर भी दूर हो जाएगा। दोस्तों तीसरा पॉइंट, शुरुआती दिनों में आप किसी ना किसी ऐसे व्यक्ति को जरूर साथ में लेकर के चलो जिसको Driving अच्छे से आती हो, या फिर आप बोल सकते हो जिसके पास परमानेंट Driving लाइसेंस हो। क्यों? अगर शुरुआती दिनों में आप कुछ भी गलत करते हो, मैं खाली रोड की बात कर रहा हूँ, कुछ भी गलत करते हो तो वो व्यक्ति आपकी गाड़ी को संभाल लेगा। मान लो आपने ब्रेक की जगह एक्सेलरेट कर दिया तो हैंड ब्रेक खींच देगा, तो आपकी गाड़ी जाम हो जाएगी, रुक जाएगी या फिर बंद हो जाएगी। ये चीज वो कर सकता है। जैसे सामने कोई ऑब्जेक्ट है, आपसे स्टीयरिंग कंट्रोल नहीं हो रहा है, वो स्टीयरिंग आराम से कंट्रोल करके आपकी गाड़ी को निकाल लेगा। तो शुरुआती दिनों में आप किसी ना किसी व्यक्ति को साथ में लेकर के चलो, वो आपकी गलतियों को बताएगा कि आपने क्या गलती करी, उससे आप सीखो कि यार मैंने ये गलती करी है, नेक्स्ट टाइम मुझे ये गलती नहीं करनी है। ये सारी चीजें फॉलो करके आपका डर कहीं हद तक दूर हो सकता है। चौथा पॉइंट, अपने मिरर सेट करना सीखो। आपको पता होना चाहिए कि आपके ORVM और IRVM कैसे सेट होंगे। IRVM का सिंपल सा फंडा है, बैक साइड की जो विंडशील्ड होती है उसका पूरा व्यू आपको दिखना चाहिए, सिंपल सी चीज है। ORVM की बात करें तो ORVM दो तरीके से आप सेट कर सकते हो। पहला तरीका शुरुआती दिनों में मैं आपको बता रहा हूँ, शुरुआती दिनों में ऐसा सेट करो कि आपकी गाड़ी का पिछला हिस्सा थोड़ा सा दिखाई दे।
दोनों साइड का, लेफ्ट साइड का भी और राइट साइड का भी। फिर जैसे जैसे आप एक्सपीरियंस गेन करते जाते हो ना, तो आपको ORVM के जजमेंट पता हो जाते हैं और आपको पता होता है कि सिटी में कैसे करना है और हाईवे पे कैसे करना है। हाईवे के लिए मैं आज की वीडियो में नहीं बता रहा हूँ, मैं सिटी के बारे में बता रहा हूँ, क्योंकि शुरुआती दिनों में आप सिटी में चलोगे खाली रोड के बाद, हाईवे पे आप थोड़े टाइम बाद जाओगे। और ये मेरा मानना है कि आप एकदम सिटी में परफेक्ट हो जाते हो, उसके बाद आप हाईवे पे जाओ, ताकि वहां ऐसी सिचुएशन आ जाए तो आप सडनली अपनी गाड़ी को कंट्रोल कर पाओ। तो कहीं हद तक दोस्तों ORVM setup भी आपका डर दूर करने में हेल्प करते हैं। दोस्तों पांचवा पॉइंट, हॉर्न वालों से नहीं डरना। जैसे कि आप शुरुआती दिनों में थोड़े से हल्के फुल्के ट्रैफिक में जाते हो ना, कई बार आपसे गाड़ी बंद होती है, झटका लेती है, आपकी गाड़ी रुक जाती है, पीछे से आने वाला व्यक्ति हॉर्न बजाता है और आप परेशान हो जाते हो कि भाई अब मैं क्या करूं। आप हबड़ दबड़ में गाड़ी स्टार्ट करने की कोशिश करते हो लेकिन आपसे स्टार्ट नहीं होती। स्टार्ट हो भी जाती है ना तो आप क्लच जैसी रिलीज करते हो आपकी गाड़ी बंद हो जाती है। और कई बार ऐसा होता है कि आप हैंड ब्रेक भी रिलीज करना भूल जाते हो, जिससे आपकी गाड़ी प्रॉपर पिक नहीं हो पाती और बंद हो जाती है। तो ये चीज़ भी है, हॉर्न वालों से नहीं डरना है, अपने आप को शांत करो। सिंपल सा तरीका बताता हूँ, जब ड्राइविंग सीट पे बैठो ना तो अपने आप को थोड़ा सा शांत करने की कोशिश करो, डिस्ट्रैक्शन मत लेकर के आओ अपने दिमाग में, डर मत लेकर के आओ। जितना आप डरोगे ड्राइविंग नहीं कर पाओगे, इसलिए डर को तो एक तरफा रखना ही पड़ेगा। तो कहीं हद तक ये चीज़ भी आपके काम आएगी। हॉर्न वालों को शुरुआती दिनों में बिल्कुल इग्नोर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। बाद में जब जैसे जैसे आप ड्राइविंग सीख जाते हो, अच्छे से आप परफेक्ट बन जाते हो, फिर आपको समझ में आता है कि यार ये हॉर्न क्यों बजा रहा है। फिर आप वो चीज़ समझ सकते हो कि भाई वो हॉर्न बजा रहा है तो मैं अपने आप को साइड में कर लूँ या फिर उसको एक स्पेस दे दूँ ताकि वो निकल पाए। तो कहीं हद तक ये भी आपका डर दूर करेगा। अब दोस्तों बेसिक चीज़ें तो ये हो गई, अब मेन चीज़ क्या है, मैं आपको एक मेन टिप बताता हूँ। शुरुआती दिनों में आजकल क्या है, जो शहरों में ग्राउंड्स बहुत कम हो गए हैं, लेकिन अगर फिर भी आपके घर के आसपास कोई ऐसी जगह है जहाँ पे बड़ा सा एरिया ग्राउंड है, जहाँ पे आप अपनी गाड़ी ले जा सकते हो, चला सकते हो, तो वहाँ ज़रूर लेकर के जाओ और वहाँ पर बड़ा सा एट बनाने की कोशिश करो। आपको गाड़ी से ड्राइविंग करते हुए एट बनाना है। अब इसमें क्या-क्या चीज़ें कवर हो जाती है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला आपका क्लच कवर हो जाएगा, दूसरा आपकी ब्रेकिंग कवर हो जाएगी, तीसरा आपका एक्सेलरेटर कवर हो जाएगा, चौथा आपका स्टीयरिंग मूवमेंट कवर हो जाएगा, पांचवा आपका जजमेंट कवर हो जाएगा। मतलब ये टोटल पांच चीजें हैं जो आपकी केवल एट बनाने में कवर हो जाएगी। जितना हो सके उतना एट बनाओ। मैं आपको इसमें एक सजेशन और दूंगा कि पहला जो एट बनाओगे ना थोड़ा सा बड़ा बनाना, दूसरा एट बनाओगे थोड़ा सा छोटा बनाना, तीसरा एट बनाओगे उससे और छोटा बनाना। अगर एक ही बार में आपका एट नहीं बन रहा है तो मल्टीपल टाइम आप ट्राई करो, मतलब एक बार में 10-12 बार एट बनाओ। और जो एट का जो सेंटर पॉइंट आता है ना, जैसे ये एट है उसका जो ये वाला जो पॉइंट है सेंटर पॉइंट, ये हमेशा एक ही जगह पर मिलना चाहिए। मानता हूं शुरुआत में नहीं होगा, लेकिन प्रैक्टिस करने से कंटिन्यूअसली जरूर बनेगा। बिना ज्यादा खाली रोड पे चले, आप एड बना करके भी प्रैक्टिस करोगे ना तो सिटी में आप आराम से अपनी गाड़ी चला पाओगे। ये पांचों चीज जो एड बनाने में कवर हो रही, पूरी जो Driving है ना वो इसी पांच पॉइंट में आ जाती है। ये सीख लो, आप जल्दी से जल्दी ड्राइवर भी बन जाओगे और आपका डर भी दूर हो जाएगा। बिना डर के आप कॉन्फिडेंटली कहीं पर भी गाड़ी चला पाओगे। तो दोस्तों यही था आज के video में, उम्मीद है video पसंद आया होगा। Video पसंद आया तो video को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। इसी तरह का कंटेंट मैं आपके लिए लाते रहता हूं। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए stay safe and good bye.